अज फिर से स्वागत है आप लोगों का और एक और नई रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं इसके लिए लेली मैंने ये कडाई और इसमें मैंने डाला ये एक चमस देशी घी इस घी को अच्छी तरह से मेल्ट कर लेंगे ये अच्छी तरह से दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे ये देखे इसको दो मिनट भूनने के बाद इसका कलर भी चेंज हो गया और ये गल भी अच्छे से गई थी और अब इसमें मैं आड़ करूंगी दूद यहां पर मैं आदा लिटर दूद का इस्तमाल करूंगी और कि मैं आदा दूद पहले अड़ करूंगी और आदा करूंगी थोड़ी देर बाद में ये देखे मैंने ग्लास दूद इसमें एड़ कर दिया है इसको अब दो तीन मिन्ट के लिए चलाते हुए पकाएंगे और यह देखे चलिए आगे इसमें क्या क्या डालेंगे वो देखते हैं यह मैंने 10 से 12 काजु भीगो कर रख लिये थे और यह अधी कटोरी चावल भीगो कर रख लिये थे इसको मैं मेक्सिके जार में डाल कर इन दोनों अच्छी तरह से पीस लेंगे आप दूद की वज़ा यहां पानी का इस्तमाल भी कर सकते हैं यह देखे यह दूद एड़ किया और इसका एक अच्छी तरह से पेस्ट बना लेंगे बारिक सा चलिए अब इस पेस्ट को देखते हैं किस परकार कबन के तयार हुआ हमारा यह तो मैंने जार को खोल लिया और यह देखे एकदम से बारिक पेस्ट बन कर तयार हुआ है आप इसको रख देते हैं साइड में और यह मैंने ले लिया यहां पर कस्टर पाउडर यहां पर एक चमच कस्टर पाउडर लूँगी और उसको ठंड़े दूद में घोल करके इसका गुठले हो जाते हैं और यह अच्छी तरह से घूलता नहीं और इसका एक अच्छे से पेस्ट बना लेंगे घूल कर अगर आप लोगों के पास यह कस्टरड पाउडर नहीं है तो आप इसको स्कीप भी कर सकते हैं क्योंकि बगएर कस्टरड पाउडर के भी वह बनाके रखा था उसको इसमें एड़ कर देंगे यह देखिए अब इसको हम एगाजर भी अच्छे से गल चुकी थी अब इसको इसमें एड़ कर देंगे और इसको कुछ देर के लिए चलाते हुए पकाएंगे यह रेसिपी खाने में बहुत स्वाधिस्ट लगी थी एक बार आप लोग इसको ट्राय जरूर करें और अब इसमें मैं डालूँगी चीनी यहाँ पर मैं आधी कटोरी चीनी का इस्तमाल करूँगी चीनी आप अपने टेस्ट के अकोर्डिंग डालिए यह देखी मैंने आधी कटोरी चीनी का इस्तमाल किया है और अब इसको थोड़ी देर के लिए पका लेंगे क्योंकि चीनी डालने के बाद तो यह एक बार फिस्टे थोड़ा पतला होगा और इसको अच्छी तरह से फिर से पका लेंगे इस रेसिपी का टेक्सर इतना क्रीमी हो गया था कि जो हम गर्मियों में रबड़ी बगेरा खाते हैं उस हिसाब से बन कर तयार होई थी और अब इसमें मैं जो मैंने कस्टर पाउडर गोल के पहले से रखा था उसको इसमें आड़ करूंगी उससे क्या है कि हमारी यह थोड़ी सी थिक भी हो जाएगी और इसका फ्लेवर भी अच्छा हो जाएगा यह देखिए इसमें मैं कस्टर पाउडर का गोल इसमें डाल दूगी और अगर आप चाहो तो इसमें कुछ हिलाईची पाउडर डाल सकते है या फिर कोई ड्राइफ्रूट्स और भी डाल सकते है या कोई एसेंस वगेरा भी डाल सकते है लेकिन मैंने इसमें और कुछ नहीं याड़ किया यह इनी चीजों से बहुत स्वाधिस्ट बन कर तयार हो गई थी अब इसको थोड़ी दर के लिए चला लेंगे नहीं तो यह तली में जाकर जम जाएगा कस्टर डाल कर इसको थोड़ी दर के लिए चलाएं जरूर अब यहां पर मैंने कुछ थोड़ी से किसमिस पहले से पानी में भीगो कर रखे थी यह देखिए यह भीग चुकी है अब मैं इनको इस खीर में एड़ कर दूँगी आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा कद्दूकस की आवा नारियल भी आड़ कर सकते हैं थोड़े से बदाम कटक की हुए डाल सकते हैं लेकिन मैंने बस यहां पर केवल किसमिसी आड़ किया है आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें कोई भी ड्राइफूर्ट से एड़ कर सकते हो लेकिन यह बगए ड्राइफूर्ट के भी स्वादिस्ट लगती है एक बार इस को ट्राइजरूर करें क्योंकि यह बनने में भी कम समय लेती है खाने में स्वादिस्ट है और सेथ के लिए भी हैल्दी है इसलिए एक बार इसको जरूर ट्राइज करें अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आता हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक से औ करें बेल आइकन दबाए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आता रही देखिए अब बस थोड़ी देर में यह हमारी खीर पक कर तयार हो जाएगी चलिए आगे दिखाती में यह पकती है तो किस तरह से दिखती है यह देखिए अब यह हमारी रेस्पी अच्छी तरह से पक भी चुकी है अब यह एक दम से बन कर तयार है और देखें कितना क्रीमी चारा टेक्स्चर आइस का आज के लिए इतना ही चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में